देखिए प्रश्न दो का पार्ट वन, एक सौ तीन गुणा एक सौ सात, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको अलग भागों में बांटेंगे तो सौ प्लस तीन एक सौ तीन हो गया और सौ प्लस सात एक सौ सात हो गया। इसका फॉर्मूला क्योंकि दोनों तरफ प्लस प्लस है और ये अलग अलग है, ए बी है, तो फॉर्मूला वही आएगा क्या, एक्स प्लस ए और ये क्या हो जाएगा एक्स प्लस बी, ठीक है। इसका रिजल्ट क्या आएगा, X square plus A plus B X plus A B. इसको यहाँ पर रखते हैं, एक्स स्क्वायर को क्या आएगा, एक्स स्क्वायर का आएगा हंड्रेड स्क्वायर प्लस ये ब्रैकेट में ए क्या है तीन, बी क्या है सात, फिर एक्स कितना है सौ प्लस ए कितना है तीन और बी कितना है सात। सौ का स्क्वायर किया दस हजार प्लस ये कितना हो गया सात और तीन दस, दस को एक हज़ार से गुणा किया एक हज़ार प्लस इक्कीस, जोड़ा दस और एक ग्यारह हज़ार इक्कीस, ये इसका उत्तर हो गया। अब हम अगले पे चलते हैं नंबर टू पे। यहाँ क्या है, देखिए भाग दो में क्या है, पचानवे गुणा छियानवे, इसको हमने सरल किया तो नब्बे प्लस पाँच और नब्बे प्लस छः आया। दोनों तरफ प्लस है और ए और बी अलग अलग हैं, इसीलिए यहाँ पर फॉर्मूला लगेगा, आइडेंटिटी लगेगी एक्स प्लस ए गुणा एक्स प्लस बी, इसकी लगेगी। इसका रिजल्ट आता है X square plus A plus B X plus B A. अब देखिए यहाँ एक्स स्क्वायर यानी नाइन्टी का स्क्वायर प्लस ए बी यानी पाँच प्लस छः, A plus B square, A plus B X, X का है ninety plus A B square A B, ठीक है, तो पाँच गुणा छः हो गया। उसके बाद में इसको हल किया तो नाइन नब्बे का स्क्वायर आठ हज़ार एक सौ प्लस, छोड़ो यार, देखिए पार्ट टू करते हैं इसका। पार्ट टू क्या है, 95 गुणा 96। सरल करते हैं, 90 प्लस फाइव और 90 प्लस सिक्स। देखिए दोनों तरफ प्लस है और यहाँ पर ए और बी है, तो इसका रिजल्ट क्या आएगा, इसका रिजल्ट क्या आएगा, X square plus A plus B X plus A B. ठीक है, एक्स स्क्वायर कितना है, 90 स्क्वायर प्लस ए कितना है पाँच, बी कितना है छः। इसको एक्स से गुणा करेंगे, एक्स कितना है 90 प्लस ए कितना है पाँच, बी कितना है छः, ए बी हो गया। 90 स्क्वायर एट एट वन, अरे यार, 90 स्क्वायर एट एट वन प्लस छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह को नब्बे से गुणा किया तो नौ सौ नब्बे प्लस छः और पाँच, छः पाँच को गुणा किया तो तीस, इसका टोटल किया तो कितना हो गया आठ सौ, नहीं नहीं ये होगा नब्बे और नब्बे को गुणा करने से होगा आठ, आठ हज़ार एक सौ, तो ये कितना हो गया आठ हज़ार एक सौ, नौ सौ नब्बे प्लस तीस कितना हो गया नौ हज़ार एक सौ बीस। इसका पार्ट तीन, पार्ट तीन में क्या है, एक सौ चार गुणा छियानवे, सरल करेंगे तो सौ प्लस चार, अक्स की सौ हो गया, ए हो गया चार गुणा सौ माइनस चार। देखिए यहाँ क्या है, x प्लस ए और x माइनस ए, क्योंकि यहाँ पर b नहीं है, दोनों संख्याएं समान है, तो इसको हल करेंगे तो क्या आएगा, x square minus A square. ये इसको y कर सकते हैं, x प्लस वाई कर सकते हैं, ए बी भी कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर x कितना है, स्क्वायर किसका करेंगे हम, सौ का, तो सौ का स्क्वायर किया माइनस ए कितना है, चार है, तो चार का स्क्वायर किया, तो ये हो गया दस हज़ार माइनस सोलह, ठीक है। इसको हमने घटा दिया तो कितना आया, नौ हज़ार नौ सौ चौरासी, ये इसका आंसर हो गया।
मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब।